लोगाइज वैल्कम बैक टो मैं चैनल तो हजब बनाने जारे हैं यह टेमेटो का चार तो इसके लिए हम दिली है टेमाटर अत्रक आरी मिर्ची और लेजन और अत्रक को हमने इसका छिल का पील कर लिया है और मिर्ची की डंटल हम लोगों ने तोड़ लिए अच्छे से तोड़के और इन सब को पाने से वाश करके अच्छे से उपको दूप में फैला देना है आज से 10 गंटे के लिए ताकि हमारे टमाटर में जितनी भी नमी है वो खतम हो जाए और टमाटर अंदे से थोड़ा से स दरसों और धनिया और रोस्ट करने के पाद इनको ग्राइड करके रख लेते हैं जब तक मारे टमाटर सूक रहा हैं धूप में हमने इनको रख दिया है फिर हमको गरम करना है एक पैन में एक से दू को टोरी तक तील और तील को अच्छे से गरम करना है जिब तक इसमें तूर देना है ताकि अच्छे से टंडे हो जाए और फिर हमारे टमाटों भी सुख गए तो इनको जो है अच्छे से काट लेते हैं आप इनको चाहे तो फॉर पीसे में कट कर सकते हैं या अगर आपको छोट चाहिए तो और इनको कट कर ले इसके बाद रखो भी हमने ऐसे इन तरीके से चॉप कर लिया है क्योंकि टमाटों बहुत महँगे हो गए है तो इस वज़े से हम इसको स्टूर करके ऐसे रख सकते हैं बाद में हमारे काम आ सकता है हम और अद्रा घरी मिर्ची और लेसें को भी हम ने हैसे काटिये है चाहिए तो आप लेसें को चॉप करके भी डाज सकते हैं और उसके पाद हमने इस सब्सक्राइब एक से दिखर मात नमक टाल सकते हैं जिससे कि जिदुदी खराह आप नहें कोगे अब चाहे तो इसमें दो चमत सिरका भी डाल सकते हैं और मिलाने के बाद इनको आख से इनको आपकाट की बॉटर में बर के रख दीजिए जो हमने तेल गरब किया है वो भी इसके उपर ठंडर हो जाया तो डाल दीजिए और इनको इस्टोर करके टाइटली बन करते हैं धूप निकले रहा भी इनको धूप दिखा देजिए और हमारा यह तमातर का चार टेस्टी अचार एक महिने के लिए इस्टोर करके रख सकते हैं वीडियो चेलिए तो लाइक करें शिर करें सब्सक्राइब करें में ते नेक्स्ट वीडियो बाइं तब तक के लिए ठीक